नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से आपके ही अपने YouTube channel Sargam records पर। मैं आपका अपना होस्ट एंड दोस्त अजीत शर्मा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, इस चैनल के माध्यम से हम रामायण की अनसुनी बातें आप तक लेके आते हैं। जी हाँ, रामायण सीरियल में क्या-क्या घटना हुई उसके बारे में सारी जानकारी आपको देते हैं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हर रोज़ हमारा वीडियो आपके मोबाइल में बड़ी आसानी से पहुँच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, अगर आपको याद हो तो हमने कुछ समय पहले एक वीडियो अपलोड किया था, जब ramanand sagar साहब रामायण की शूटिंग कर रहे थे तो शूटिंग के वक्त उनको एक कौवे की ज़रूरत पड़ी शूटिंग करने के लिए। तो उन्होंने कौवे को बुलाया और कौवे से शूटिंग करवा ली। यह बात अजीब ज़रूर है, पर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा। ये वीडियो आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। इस वीडियो में बताया गया है कि कैसे ramanand sagar साहब की शूटिंग के वक्त कौवा शूटिंग के लिए पहुंच गया और शूटिंग करके ही गया। जैसे जैसे ramanand sagar साहब बोलते गए वैसे वैसे वो कौवा शूटिंग करता गया। अब आपके भी मन में कहीं ना कहीं ये चल रहा होगा कि कहीं ऐसा भी होता है क्या, कोई शूटिंग करने कौवा आ सकता है क्या? पक्षियों को क्या पता, पक्षियों को क्या पता कि पूजा क्या होती है। इसलिए हम आपके लिए एक ऐसा वीडियो क्लिप लेके आए हैं जिसको देखकर आप भी मान जाएंगे कि हाँ, पक्षियों को भी पता होता है कि पूजा क्या होती है। चलिए दिखाते हैं आपको ये वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे रोज़ हमारा वीडियो आपके मोबाइल पर पहुंच जाए, क्योंकि हम डेली एक नया वीडियो अपलोड करते हैं रामायण से रिलेटेड। चलिए आपको दिखाते हैं वीडियो जिसमें हम आपको दिखाएंगे एक कौवा मंदिर में पहुंच गया पूजा करने के लिए। ये वीडियो हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमको व्हाट्सएप के ज़रिए भेजी है। हमने सोचा ये वीडियो हम आप तक पहुंचाएं। इस वीडियो में एक कौवा एक मंदिर में पूजा के वक्त पहुंचा और जब तक पूजा अर्चना होती रही यानी आरती होती रही तब तक वो कौवा वहीं पे बना रहा। और देखिए इसकी एक्टिविटी क्या है, आप अच्छी तरह समझ सकते हैं। अगर आपके पास भी कुछ इस तरह के वीडियो हैं तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे ज़रूर भेजें। हम कोशिश करेंगे उस वीडियो को सभी के साथ साझा करने की। हमारे नंबर ये हैं। दोस्तों, कहते हैं ना, भाव भावना में भाव ना हो तो भावना बेकार है, भावना में भाव हो तो भव से बेड़ा पार है। ये सभी बात भाव की हैं। आपका क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक आप मस्त रहें, व्यस्त रहें और ज़बरदस्त रहें। jai shri ram।